रिसेंट गूगल अपडेट्स के बाद जो चीज़ हम रियलाइज़ कर रहे हैं, और हम नहीं तकरीबन हर बंदा इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहा है कि गूगल काइंड ऑफ ये चाह रहा है कि आप ए आई कंटेंट को छोड़ के सिर्फ और सिर्फ हैंड रिटन कंटेंट के ऊपर फोकस करें। तो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हुए, क्योंकि बहुत सारे लोग एक लंबे अरसे से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर आप एक हैंड रिटन कंटेंट के ऊपर वीडियो बनाएं, तो आज की जो वीडियो है वो इसी के ऊपर है और ये एक पूरी मास्टर क्लास होगी कि किस तरह से आप एक ऐसा आर्टिकल लिखेंगे जो सर्च इंजन को भी पसंद आएगा, जो एक यूज़र को भी पसंद आएगा। अब उसमें क्या क्या एलिमेंट्स, क्या क्या चीज़ें होती हैं, वो सब कुछ, सब इंग्रीडियंट्स इसी वीडियो के अंदर आपको सीखने को मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ghulam ali है और ghulam Ali S E O YouTube channel के ऊपर आपको हमेशा ऐसा कंटेंट देखने को मिलेगा जो आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेगा, पीरियड। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि क्या प्रोसेस मैं यूज़ करता हूं अपने आर्टिकल्स को राइट करने के लिए और कैसे उस प्रोसेस से मुझे हमेशा पचानवे परसेंट रिजल्ट्स गारंटीड मिलते हैं। हंड्रेड परसेंट इसलिए नहीं कहा, समटाइम्स एक्सेप्शंस होती हैं, ऐसा नहीं है जो मैं लिख दूंगा वो रैंक हो जाएगा, लेकिन जब आप एक प्रोसेस, एक प्रोसीजर को फॉलो करके चलोगे तो ट्रस्ट मी वो कंटेंट ए आई से पाँच छः गुना अच्छा होगा। तो जब भी मैनुअल content writing की बात होगी ना, पहली जो चीज़ सबसे ज़्यादा मैटर करेगी वो होगी आपकी रिसर्च। क्योंकि एक चीज़ अब तक आपको पता चल चुकी होगी, मैं अपनी वीडियोस में काफ़ी बार बता चुका हूँ कि आपको सिमेंटिक ऑप्टिमाइजेशन करते हुए अपने आर्टिकल्स को क्राफ्ट करना होता है। That means आपके आर्टिकल में अगर सिमेंटिक ऑप्टिमाइजेशन नहीं है तो यूँ समझ लें आपने उस आर्टिकल को इस काबिल ही नहीं बनाया कि वो सर्च इंजन के अंदर रैंक कर सके या अच्छा परफॉर्म कर सके। तो पहला स्टेप क्या होता है, आप अपने कीवर्ड को सर्च कर लें गूगल के अंदर। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने एक जनरल कीवर्ड लिया है, vacuum cleaner is really loud. तो हम इमेजिन कर लेते हैं मुझे इस कीवर्ड के ऊपर एक आर्टिकल बनाना है। अब आपको पहली चीज़ हमेशा जहन में ये रखनी है कि आपका ये कीवर्ड किसी न किसी क्लस्टर का पार्ट होना चाहिए। That means कि आपके पास जो रिसर्च कर रखी है पहले से आपने, ये उससे बिलोंग करता हो। पाँच दस पंद्रह बीस कीवर्ड्स का एक क्लस्टर होगा जिससे ये बिलोंग करेगा, ताकि जब आप इस पीस ऑफ पजल को उन आर्टिकल्स में एडजस्ट करेंगे तो ये वहाँ पर इंटरलिंक हो सकेगा प्रॉपरली और इंटरलिंक दे भी सकेगा। अब आपने इस कीवर्ड को सर्च करने के बाद जो टॉप कंपेटिटर्स होते हैं उनको ओपन कर लेना है और वो रेलेवेंट पेजेस होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपका ये पेज है why are vacuums so loud, लेकिन इसको ओपन करने से पहले एक चीज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो समझनी है आपको, वो ये है कि भाई ये जो पेज है ये कितने कीवर्ड्स के ऊपर रैंक कर रहा है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो थर्टी टू कीवर्ड्स के ऊपर ये रैंक कर रहा है, सिक्सटी टोटल सर्च ट्रैफिक ये ले रहा है। तो जिन लोगों को एल एस ए का कॉन्सेप्ट नहीं पता, मैं बता देता हूँ कि अब आपको कीवर्ड का सर्च वॉल्यूम देखना तकरीबन मैटर नहीं करता, क्योंकि आपका एक पेज एक कीवर्ड के ऊपर तो रैंक होता नहीं है, मल्टीपल कीवर्ड्स पे होते हैं। जैसे कि आप ये स्क्रीन पे देख रहे हो, ये थर्टी टू कीवर्ड्स के ऊपर एक अकेला पेज रैंक है। अगला अगर आप कोई पेज देखते हो वो सिक्सटी कीवर्ड्स के ऊपर रैंक है, why are vacuum cleaners so loud, ठीक है। इसी तरह से अगला जो पेज है वो फॉरम का है और हमने फर्स्ट टू थ्री पेजेस जो मोस्ट रेलेवेंट होंगे उनका डाटा देखना है। और वो क्या डाटा होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल वो डाटा होगा कीवर्ड्स का। तो ये कीवर्ड्स का डाटा मैं यूज़ कर रहा हूँ, बेसिकली एच आर एफ की एक्सटेंशन है, ये पेड एक्सटेंशन होती है, तो मैं इसको यूज़ करता हूँ। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ कीवर्ड्स के ऊपर, अब ये मुझे कीवर्ड्स की लिस्ट दिखाएगा जिनके ऊपर ये पेज रैंक कर रहा है, ठीक है। तो सिक्सटी फोर कीवर्ड्स यहाँ पे आ गए हैं, why is my vacuum so loud, और ये पोजीशन थ्री पे है, ट्रैफिक इतनी ले रहा है। अब हमें क्या देखना है असल में, हमें ये देखना है कि कौन सी ऐसी एडिशनल टर्म्स हैं जो इस कंटेंट में एग्जिस्ट कर रही हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको क्विकली दिखा दूं वैक्यूम मेकिंग वियर्ड नॉइजेज, तो अब आप देखो अगर वैक्यूम क्लीनर लाउड है तो ऑब्वियसली अगर वो लाउड होगा वो वियर्ड नॉइजेज क्रिएट करेगा, या फिर लाउड नॉइज वाइब्रेटिंग की टर्म यूज़ करेगा, ठीक है। ये वो टर्म्स हैं जो एक्चुअल में जिनका सर्च वॉल्यूम है। आप यहाँ पे देखो सिक्सटी सर्च वॉल्यूम है, फर्स्ट पोजीशन के डी वन है, ट्रैफिक इतनी आ रही है, कम ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ से। जिस चीज़ की इंपॉर्टेंस है वो ये है, ये रेलेवेंसी का एक, एक सिग्नल है गूगल के लिए कि आपके कंटेंट के अंदर जितनी ज़्यादा ये टर्म्स होंगी, ये देखें हाई पिच्ड नॉइज़, तो अभी अभी मैंने विद इन अ सेकंड कौन से वर्ड्स ले लिए जो बड़े इंपॉर्टेंट हैं, जो डायरेक्टली रिलेटेड हैं हमारे मेन कीवर्ड के साथ, वो कौन से हैं? वियर्ड नॉइजेज, वाइब्रेटिंग, यहाँ पे लाउड नॉइज़, वहाँ पे हाई पिच नॉइज़। ये वो टर्म्स हैं जिनका आपके कंटेंट में एग्जिस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे बड़ी मिस्टेक हमारी होती ही यही है कि जब हम रिसर्च कर लेते हैं, हमारे पास एक आर्टिकल को लिखने के लिए एक कीवर्ड होता है। आज के बाद आप कोई भी आर्टिकल लिखोगे तो आपने एक कीवर्ड से स्टार्ट नहीं करना, स्टार्ट कर दिया है, अब उस कंटेंट के अंदर ये वाले वर्ड्स एग्जिस्ट करेंगे तो उस कंटेंट के बारे में गूगल को ये पता चलेगा कि यस ये एक रेलेवेंट पेज है, ये किसी एक्सपर्ट ने लिखा हुआ है, क्योंकि वो टर्म्स वो डाटा सिर्फ एक एक्सपर्ट प्रोवाइड कर सकता है। अब अगर आपके कंटेंट में जब ये टर्म्स नहीं होते, गूगल को यही लगता है कि किसी एक्सपर्ट ने ये लिखा नहीं है, that's why वो रैंक नहीं करता। अब इसी तरह से आप क्या करोगे, आपने पूरे कीवर्ड्स की लिस्ट को देखना है, ठीक है, और जो जो ऐसे वर्ड्स कॉमनली कॉमन सेंस की बेस पे आपको लगेंगे, आपको पूरे का पूरा कीवर्ड उठा के अपने पास रखने की ज़रूरत नहीं है। गूगल इतना अंडरस्टैंड कर सकता है कि आप सिर्फ अगर वो वर्ड्स भी लेके यूज़ कर लेते हैं ना, फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे इस कीवर्ड को कॉपी करता हूँ, अब ये कंपेटिटर अगर इस कीवर्ड के ऊपर हमारा रैंक कर रहा है, ये वाला अगर मैं इसको कंपेटिटर कंसिडर कर लूँ, तो ये कीवर्ड पे अगर वो रैंक कर रहा है तो भाई वो फिर कंटेंट में भी तो होना चाहिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ गूगल कितना इस चीज़ को अंडरस्टैंड करता है कि गूगल के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो keyword as it is content में हो। देख लें, मैंने उसको कंट्रोल सर्च किया है पेज के अंदर, अब वो कहीं पे भी एग्जिस्ट नहीं कर रहा। That means कि आपके कंटेंट के अंदर कीवर्ड्स एज it is आना ज़रूरी ही नहीं है। अब गूगल को खुद ही समझ आ जाएगी अगर उसके अंदर वो रेलेवेंट वर्ड्स आ रहे हैं, that's it. तो आप यूँ समझ लें कि आपके कंटेंट को लिखने के लिए ये इंग्रेडिएंट्स सबसे इंपॉर्टेंट जो होगा वो ये होगा, आप ये रेलेवेंट वर्ड्स की एक लिस्ट निकाल लो, इनको अपने पास वन बाय वन या तो इस पूरी लिस्ट को यहाँ से आके सिंपली एक्सपोर्ट कर लो, या फिर इन वर्ड्स को जो है वो यहाँ से important words one by one comma separate करके अपने पास निकाल लो। इसके लिए एचरेफ की ज़रूरत पड़ेगी, पाँच दस क्रेडिट्स आप यूज़ कर सकते हो। तो स्क्रीन पे एक नंबर आ रहा होगा, वहाँ से एचरेफ मिल जाएगा आपको, ट्रस्टेड सेलर है। अब जब आप आर्टिकल लिखने बैठोगे, आपके पास सिर्फ मेन कीवर्ड नहीं होगा, अब आपके पास एक लिस्ट ऑफ वर्ड्स होगी जिसके बारे में आपको आइडियाज़ आएंगे कि अच्छा अब मैंने अगर इन वर्ड्स को यूज़ करना है तो मेरी लाइन्स कैसे बनेंगी, मेरे पैराग्राफ्स किस तरह के बनेंगे। तो आप यूँ समझ लें कि कंटेंट राइटिंग में अल्टीमेटली आपको ये चीज़ें हेल्प कर रही होंगी। लाइव प्रैक्टिस करने के लिए मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए कुछ वर्ड्स ले लिए हैं ताकि मैं थोड़ा सा प्रैक्टिस करके भी दिखा सकूँ। यहाँ पे देखें, high pitch noise, weird noises, vibrating, thundering noise, no suction, vacuum belt. और ये मैंने कहाँ से लिए हैं, ये मैंने इसी uh, जो हमारे पास लिस्ट आ रही है इसी में से लिए हैं। फॉर एग्जांपल ये देखें, वैक्यूम बेल्ट की ब्रेकिंग, तो sound of a hoover, vacuum motor is bad, ठीक है। तो क्योंकि मोटर भी बहुत क्लोजली रिलेटेड वर्ड है तो ये भी हमारे कंटेंट के अंदर एग्जिस्ट करना चाहिए। तो इस तरह से एक लिस्ट बनेगी कीवर्ड्स की। फर्स्ट थ्री कंपेटिटर्स से भी ज़्यादा आप लेके उनका भी डाटा ले, जितने ज़्यादा डाटा लोगे उतना ज़्यादा आपका पेज एनरिच्ड हो जाएगा, ठीक है। अब ये डाटा हमारे पास आ गया। अब अगली चीज़ ये है कि अब आपको एक आउटलाइन चाहिए जिसके ऊपर आपने कॉन्टेंट लिखना है। तो आउटलाइन के लिए इससे बेस्ट क्या हो सकता है कि आपके पास ऑलरेडी वेरीफाइड सोर्सेज हैं जिनको गूगल पसंद कर रहा है। ये पहला पेज है, मैं एग्जाम्पल के लिए सिर्फ दो पेज लूँगा ताकि आपको समझा सकूँ। तो मैं अपनी प्रैक्टिस बता रहा हूँ, जो मैं चीज़ करता हूँ एज it is जो मैं करता हूँ मैं वो बता रहा हूँ। हम दो पेजेस को ओपन कर लेंगे। पहला पेज हमारे पास अगर ये है तो इसकी हेडिंग्स क्या हैं, ये क्या टॉपिक्स को कवर कर रहा है। तो पेज है, कीवर्ड है हमारा why are vacuum cleaners so loud. अब इसके ऊपर अगर हमने कंटेंट लिखना है तो हमें क्या क्या कवर करना पड़ेगा जी। ये एक हेडिंग है, ये सेकंड हेडिंग है, ठीक है। इसी तरह से अगर आप आगे आ जाओ, maintenance tips to prevent your vacuum from becoming noisier और कंक्लूजन। That means कि इसने तीन हेडिंग्स में इसको कंक्लूड कर दिया है। आगे चलते हैं, इस कंपेटिटर ने क्या किया हुआ है, इसने स्टार्ट के अंदर ही सोल्यूशन दिया हुआ है जी, the world has changed and unbearable vacuum cleaner sound signifies that your machine has one of the following issues, ठीक है। तो अब कंटेंट में से भी आपको आइडियाज़ मिल रहे होंगे कि अच्छा यार ये कंटेंट के अंदर ये चीज़ें डिस्कस की गई हैं। अगर आप कभी ए आई से भी जनरेट करवाओ तो इन चीज़ों को तो मैं तो सेल्फ चेक करता हूँ पहले कि भाई हाँ ये वाकई वही चीज़ डिस्कस हो रही है। वाई are vacuums noisy, तो यहाँ पे क्या बात हो रही है जी, the motor, constant air pressure changes, constant machine vibration. तो अब देख रहे हैं वो वर्ड्स का यूजेज आप कैसे हो रहा है। तो बेसिकली स्ट्रेटेजाइज करना होता है आपने, वो वर्ड्स का डाटा लेके अपने कंटेंट की लाइंस को स्ट्रेटेजाइज इस तरह से करना है, लाइन भी बने, अच्छी बने, वर्ड्स यूज़ हो जाएं, यूज़र पढ़े, उसको समझ आए, सर्च इंजन को वही मिले जो उसको चाहिए, मामला हल हो गया, ठीक है। तो वैक्यूम मशीन वाइब्रेशंस एंड इस तरह से ये एक मेन हेडिंग है और उसके नीचे ये सब हेडिंग्स आ रही हैं, ठीक है। तो ये अच्छा खासा लंबा कंटेंट है। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से हेडिंग्स की लिस्ट निकालना शुरू कर दूंगा। तो headings as it is use करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, because आप थोड़ा सा चेंज भी करना चाहो कर सकते हो, इसका इशू कोई भी नहीं होता। बहुत लोग कहते हैं जी as it is headings नहीं यूज़ करनी चाहिए, heading as it is use होगी तो क्या हो जाएगा, कोई चीज़ नहीं है, चीज़ वही एक्सप्लेन होनी है उसके अंदर कंटेंट जो किसी दूसरे ने किया है एक नए अंदाज में, ठीक है। तो हेडिंग का कोई इतना इशू है नहीं है, अगर किसी को ज़्यादा कंसर्न है तो वो अपनी हेडिंग को चैट जी पी टी से भी चेंज करवा सकता है। अच्छा, तो अब for example why are vacuums noisy, तो मैं इस हेडिंग को यहाँ पर ले लेता हूँ। आगे वो कह रहा है वैक्यूम मशीन्स वाइब्रेशन, फिर कह रहा है कांस्टेंट एयर प्रेशर चेंजेस, फिर कह रहा है मोटर्स। आगे फिर मेन टॉपिक आ गया why is my vacuum so loud, तो अभी के लिए मैं इतना सेक्शन रखता हूँ ताकि मैं इसको आपको एग्जीक्यूट भी करके दिखा सकूँ साथ में कि ये कंटेंट मैं कैसे राइट। अभी हमारे पास सपोज कर लें तीन कंपेटिटर्स के डाटा को हमने देखा, एनालाइज किया, और कुछ एलिमेंट्स ऐसे होंगे जो तीनों कंपेटिटर्स में सेम मिलेंगे, कुछ ऐसे होंगे जो पहले में हैं दूसरे में नहीं है, दूसरे में है तीसरे में नहीं है। हम उन तीनों में से वो सारा डाटा निकालेंगे जो एक में है दूसरे में नहीं है, दूसरे में है तीसरे में नहीं है। इस तरह से हमारा जो पेज होगा वो ज़्यादा रेलेवेंट होगा, ज़्यादा एलेबोरेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो वर्ड लेंथ का यहाँ पे कोई इशू नहीं है, गूगल आपको ये कभी भी नहीं कहता अगर तीन हज़ार वर्ड का आर्टिकल लिखा तो मैं आपको डी इंडेक्स कर दूंगा, ठीक है। आप जहाँ तक एक्सप्लेन कर सकते हो चीज़ों को करो, बिला वजह की एक्सप्लेनेशन दोगे आप अपने टॉपिक की हदूद से बाहर निकल जाओगे। आप लिखना कुछ और चाह रहे थे, आप चले कहीं और जाओगे। इस चीज़ का बस आपको ख्याल रखना है, ठीक है। अब ये चीज़ करने के बाद अगला प्रोसेस है राइटिंग का। तो राइटिंग के लिए आपको हमेशा इंस्पायरेशन अगर लेनी है ना, तो इंस्पायरेशन के लिए ये बेस्ट सोर्स है कि आप अपने कंपेटिटर के पास जाके उनके आर्टिकल्स को रीड करो और देखो एक्चुअल में डिस्कशन हो किस चीज़ की रही है, क्या बात हो रही है। अगर तो आपके पास निच की एक्सपर्टीज़ पहले से है तो ज़रूरत नहीं पेश आएगी, लेकिन अगर आप एक नए बंदे हो जिसको अभी उस निच के बारे में नहीं पता, तो बेटर तो यही है कि आप रीड कर लो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा हुआ है, अगर मैं बात करूँ यहाँ से, why are vacuums noisy, it's normal for your vacuum to be noisy when in operation due to the following, the motor constant air pressure changes, और इन तीन रीजंस की वजह से आपका जो वैक्यूम क्लीनर है वो नॉइजी हो सकता है। एंड बाद में उसने क्या किया है, उन तीनों रीजंस को उसने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है कि मशीन की vibration, constant air pressure changes और मोटर की जो कोई भी इश्यूज हो सकते हैं, ठीक है। तो अब अगर हमने इस चीज़ को कवर करना है, हमें पहले इसको रीड करना होगा, फिर उसके बाद अंडरस्टैंड करना होगा कि अच्छा ये ये चीज़ें डिस्कस हो रही हैं। अब अपने माइंड के अंदर सोचना है कि अच्छा अब इन्हीं चीज़ों को मैं यूज़ करके एक नई चीज़ कैसे बना सकता हूँ, एक नई लाइन, एक नया पैराग्राफ कैसे बना सकता हूँ, और फिर मैं अपने वर्ड्स को भी यूज़ करूँगा। तो ये क्योंकि कुछ वर्ड्स मैंने लिए थे, तो आप इसी तरह से एक large amount of words collect करोगे, उसके बगैर आपका कंटेंट जो है ना वो उसके अंदर वो उसका मेन इंग्रेडिएंट एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा, यूँ कह लें। तो अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ जी ये पहली हेडिंग है why are vacuums noisy. तो अब मैं अपनी तरफ से कुछ यहाँ पे चीज़ें लिखने की कोशिश करता हूँ। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, there can be various reasons for vacuums to be noisy or sometimes or release high pitched noise, but the common issues that can cause a vacuum to create weird noises। ठीक है, अब यहाँ पे मैंने weird noises का वर्ड भी यूज़ कर लिया, हाई पिच्ड नॉइज़ का वर्ड भी यूज़ किया। तो इस तरह से वर्ड्स को बेसिकली आपने स्ट्रेटजाइज करके यूज़ कर लेना, ठीक है। तो अब मैं कहता हूँ यहाँ पे issues that can cause a vacuum to create weird noises can be the motor वाइब्रेशन और एयर प्रेशर चेंजेस, ठीक है। तो क्योंकि देखें एक रियलिटी जो है वो रियलिटी ही रहेगी। वैक्यूम क्लीनर्स जो नॉइज़ क्रिएट करते हैं वो तीन वजह से कर रहे हैं, because already हमने इस चीज़ को कंफर्म कर लिया, या तो मोटर की वजह से, या कोई वाइब्रेशन हो रही है, या फिर कोई प्रेशर एयर प्रेशर चेंजेस हो रहे हैं। तो वो तीन वर्ड्स के अलावा बाकी सब कुछ यूनिक है मेरा, बाकी मैंने सब कुछ अपने तरीके से लिखा है। अब तो हम मैं यहाँ पे बोलूँगा, अगर मैं चाहूँ, मैं हेडिंग देना चाहूँ तो ठीक है, if the motor is culprit. तो मोटर के बारे में जब मैं लिखने लगूंगा तो मुझे यहाँ पे रीड करना है, vacuum motors spin as they rotate the belt making the loud noise, vacuum cleaners with D C motor are quiet or quieter than those using A C motor. अब वो कह रहा है डी सी मोटर जिनमें लगी है ना वो बहुत कम नॉइज़ करते हैं, ए सी मोटर जिनमें लगी होती है वो नॉइज़ ज़्यादा करते हैं। और इस तरह से वो मैं वो बता रहा है कि मोटर्स किस तरह से काम करती हैं। अब मुझे ये इन्फॉर्मेशन मिल गई है, अब इस इन्फॉर्मेशन में मैं अपना इंग्रेडिएंट ऐड करूंगा, अपनी एक लाइन बना दूंगा, लेकिन इंग्रेडिएंट्स और लाइन इस तरह से बनाऊंगा कि वो एक यूनिक चीज़ बने, बात वो यही करना चाह रहा हूँ। इसी तरह से मैंने ऊपर वाली ये जो बात लिखी है इसी तरह से मैं मोटर के बारे में बात लिखूंगा, ठीक है। तो अभी ये थोड़ा सा मैंने रफ लिखा है, लेकिन आपको समझ आ जाएगी कि ये हेडिंग्स की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। सो, इस तरह से हम मोटर के बारे में लिखेंगे जब, तो यहाँ पे मोटर के बारे में लिख देंगे लाइन, और यहाँ पे हम एयर प्रेशर के बारे में लाइन लिखेंगे, और यहाँ पे जो भी चीज़ें डिस्कस हो रही हैं। So this is how you write. अब पूरा आर्टिकल लिखने का फ़ायदा नहीं है, पॉइंट ये है आपको कॉन्सेप्ट समझ आ जाए कि लिखना कैसे असल में। आपके पास डाटा हो, आपके पास इंस्पायरेशन हो, then you start writing. अब आपको खुद पता होना चाहिए ग्रामर का, ताकि आप वो मिस्टेक्स ना करो जो एक कंटेंट में होनी चाहिए। अदरवाइज़ कोई इशू नहीं है, आप उस कंटेंट को बाद में प्रूफ रीड करके ठीक कर सकते हैं, ग्रामरली यूज़ करके, या चैट जी पी टी को भी बोल सकते हैं कि भाई ये कंटेंट लिखा हुआ है एज it is रखना, ग्रामेटिकल इश्यूज़ को रिजॉल्व कर दो, तो ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको ग्रामरली लेने की। सो इस तरह से हम अपना कंटेंट प्रोड्यूस करेंगे। अब बात आ जाती है ऑप्टिमाइजेशन की, तो ऑप्टिमाइजेशन साथ साथ ही होगी। जब आप हेडिंग का स्ट्रक्चर बनाते हैं तो मेन हेडिंग आपकी जो कीवर्ड वाला होगा वो एच टू में रहेगा, बाकी एच एच थ्री और एच फोर में चले जाएंगे। ये हेडिंग का स्ट्रक्चर बड़ी कॉमन सी चीज़ है, मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ इस चीज़ को। और पेज की जो ऑन पेज की जब हम बात करेंगे तो ऑन पेज के ऊपर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आ जाती हैं, उसके लिए आपको यहाँ पर वीडियो लिंक कर दूंगा ताकि आप पेज के ऊपर जो भी ऑन पेज की सेटिंग करनी है, फॉर एग्जांपल आपने पेज पे headings, images, interlinks, external links, जब ये सारी चीज़ें करनी है तो उसके बारे में क्या पता होना चाहिए। अगर नहीं पता होगा तो वीडियो जो लिंक करूंगा उसको वॉच कर लेना। अब उसके बाद एक आखिरी एडिशन जो आपने करनी है, आपने गूगल से ही उस कीवर्ड के जो एफ ए क्यू हैं वो ले लेने हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे जो हमारा कीवर्ड हमने सर्च किया था उसके लिए गूगल ने हमें क्या एफ ए क्यूज़ प्रोवाइड किए थे, why is my vacuum cleaner so loud, how do I make my vacuum less loud, ठीक है, why is my vacuum a high pitched noise. तो ये तीन चार क्वेश्चंस हैं, अगर उनकी वाकई में रीज़न बन रही हो कि उनको डिस्कस करना चाहिए तो आप उनको लेके अपने कंटेंट में ऐड करो, क्योंकि हो सकता है आपका कोई क्वेश्चन यहाँ पे भी गूगल पिक करके ऐड कर देगा, तो यहाँ से अलग ट्रैफिक आपको मिल सकती है। इसके अलावा एक बोनस चीज़ ये हो सकती है आप अपने कंटेंट में स्कीमा ऐड करो। तो स्कीमा के ऊपर मैं एक वीडियो प्लान कर रहा हूँ, अगर आपको चाहिए कॉमेंट में आपने स्कीमा लिखना है, जिससे मुझे पता चलेगा कि आप लोग इंटरेस्टेड हो इस चीज़ में कि किस तरह से अपने आर्टिकल का स्कीमा ऐड किया जाता है। और अगर आपको ब्लॉगिंग मास्टरी थ्री का गिव अवे ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में Instagram प्रोफाइल का लिंक होगा, मैं वहां पे डिटेल्स पोस्ट करने वाला हूं कल, और वहीं पे रिजल्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा कि कौन लोग एलिजिबल हो गए हैं गिव अवे के लिए। सो मेक श्योर आप वहां पे मुझे फॉलो कर लें। That's it for this video. अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।